हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ आप सभी ठीक और अच्छे होंगे। मैं हूं आपका अपना दोस्त varinderkhajuriya और अपने बारे में थोड़ी और इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूं। मैंने रिसेंटली यूजीसी नेट क्रैक किया है जून 2023 में। केवल मेरा दो मार्क्स से जेआरएफ रह गया जनरल कैटेगरी में, ठीक है। और आप देख रहे हैं हमारा चैनल INDEPTH। दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया आपके साथ प्रॉपर्टीज़ ऑफ isoquant और उसके बाद हमने डिस्कस आपके साथ करवाया marginal rate of technical substitution. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ isoquant डिटेल के साथ, जिसमें हम लीनियर isoquant का डिस्कशन करेंगे, इनपुट आउटपुट या लियोन्टीफ isoquant का, किंकेड isoquant जिसको एक्टिविटी एनालिसिस isoquant बोलते हैं या लीनियर प्रोग्रामिंग isoquant के नाम से भी जाना जाता है इसको, और लास्ट टाइप है fourth type smooth convex isoquant। तो चलो इसको डिटेल के साथ समझते हैं इन सभी टाइप ऑफ isoquant को। तो फर्स्ट टाइप क्या है? Linear isoquant, most important type है, ठीक है। कौन सी है? Linear isoquant. लीनियर isoquant क्या बताती है कि जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वो क्या होंगे? परफेक्टली सब्स्टिट्यूटेबल। जो लेबर एंड कैपिटल वो एक दूसरे को परफेक्टली सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ ये बताता है कि कोई भी कमोडिटी या गुड्स जो प्रोड्यूस होगी या तो केवल कैपिटल से यूज होने से होगी या लेबर के, या क्या होगा कि उनके बीच में कोई भी कॉम्बिनेशन यूज हो सकता है, ठीक है। ये देखो इस पॉइंट पे क्या है, ये इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, और दूसरे पॉइंट्स कौन से आते हैं, इन पॉइंट्स पे क्या होता है कि या तो इन पॉइंट पे जो नीचे दिए गए पॉइंट इसमें से केवल कैपिटल यूज हो रहा है और ऊपर वाले जो पॉइंट थे वहां पे केवल लेबर यूज हो रहा है इन पॉइंट्स पे, ठीक है। तो बीच में ये, ये पॉइंट है, इधर से बीच में से इधर तक जो पॉइंट हैं इसमें से इनफाइनाइट कॉम्बिनेशन यूज हो रहे हैं किसके? लेबर और कैपिटल के। यही बताती है क्या? लीनियर isoquant, ठीक है। इनपुट आउटपुट और लियोन्टीफ isoquant क्या बताती है, ठीक है, ये बताती है कि फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन जो है वो फुली कंप्लीमेंट्री है, उनके बीच में जीरो सब्स्टिट्यूटेबिलिटी है, एक दूसरे के साथ वो सब्स्टिट्यूट नहीं हो सकते, ठीक है। केवल एक ही मेथड जो है, कमोडिटी एक ही मेथड से प्रोड्यूस होंगी, एक ही मेथड और एक ही यूनिट ऑफ इनपुट से, दूसरा यूनिट ऑफ इनपुट बिल्कुल मिनिमम यूज होगा या निल होगा, ठीक है। तो इस वजह से क्या होता है कि इस isoquant का जो शेप होती है वो क्या होती है, राइट एंगल होती है, ठीक है। रिमेंबर रखोगे, ये देखो कि यहाँ पे ये देखो कितना हो रहा है, बिल्कुल कम तरीके का ही क्या यूज हो रहा है, ठीक है। लेबर तो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है बट जो, अ, कैपिटल है वो बिल्कुल थोड़ा यूज़ हो रहा है। तो इस तरीके से क्या है कि ये परफेक्ट फुली कंप्लीमेंट्री और जीरो सब्स्टिट्यूटेबिलिटी है इनपुट आउटपुट और लियोन्टीफ isoquant में, ठीक है। तो जिस वजह से क्या होता है कि एक राइट एंगल बनता है, ठीक है। अगर अपोजिट केस में अगर ये देखा, ये हमने अभी केस देखा किसका, लेबर का यूज़ करने से केवल लेबर का ही यूज़ हुआ। अगर अपोजिट केस करें जिसमें केवल किसका यूज़ हो रहा है, कैपिटल का यूज़ हो रहा है, तो कैपिटल का यूज़ होगा तो लेबर का बिल्कुल मिनिमल यूज़ होगा या निल यूज़ होगा। तो जिस वजह से क्या है इसमें जीरो सब्स्टिट्यूटेबिलिटी है या फुली कंप्लीमेंट्री isoquant है ये, ठीक है। थर्ड टाइप ऑफ isoquant है जी kinked isoquant और activity analysis isoquant और linear programming isoquant. Kinked isoquant क्या होता है कि जो लेबर और कैपिटल है उनकी बड़ी लिमिटेड सूटेबिलिटी होती है, ठीक है, सब्सटीट्यूटेबिलिटी होती है, ठीक है। तो केवल किंक पे ही, जो वहाँ पे किंक्स हैं, ठीक है, केवल इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे ही क्या हो रहा है कि सब्सटीट्यूट हो रही हैं लेबर और कैपिटल, ठीक है। तो इसी वजह से इसका नाम क्या है, किंकड isoquant और एक्टिविटी एनालिसिस isoquant और लीनियर प्रोग्रामिंग isoquant क्यों है, क्योंकि इसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कहाँ पे होता है, लीनियर प्रोग्रामिंग में होता है, ठीक है। तो रिमेंबर रखोगे, तो इसमें क्या होता है कि लिमिटेड सूटेबिलिटी, सब्सटीट्यूटेबिलिटी होती है, ठीक है, किसमें, किंकड isoquant में, ठीक है। फोर्थ टाइप ऑफ isoquant कौन सी है, स्मूथ कन्वेक्स isoquant, ठीक है। तो ऐसे भी कह सकते हैं जहाँ पे किंकड isoquant में ये देखो यहाँ पे सब्सटीट्यूटेबिलिटी तो हो रही है बट बिल्कुल मिनिमल हो रही है, ठीक है। ये देखो कितनी मिनिमल, मिनिमल हो रही है, ठीक है। स्मूथ कन्वेक्स isoquant है नेक्स्ट टाइप। इसमें क्या होता है कि जो के, के है कैपिटल और एल है लेबर, इसमें सब्सटीट्यूट होते हैं, कंटिन्यूसली सब्सटीट्यूट होते हैं, ठीक है, एक स्पेसिफाइड रेंज में, और उसके बाद ये कोई भी सब्सटीट्यूट नहीं होते हैं। तो इसी वजह से इसका क्या बोलते हैं, स्मूथ कर्व जो कन्वेक्स टू द ओरिजिन होती है, ठीक है। तो ये थे स्मूथ कन्वेक्स isoquant. इसमें क्या होती है कि सब्सटीट्यूटेबिलिटी क्या होती है, कंटिन्यूस होती है। वो कौन से isoquant में होती है, केवल कन्वेक्स isoquant में होती है, ठीक है, रिमेंबर रखोगे। और इसका शेप होती है ये वाली जो जर्नल isoquant में हम यूज करते हैं, तो वो कौन सी होती है, कन्वेक्स isoquant. तो ठीक है, आज हमने डिस्कस किया क्या टाइप्स ऑफ isoquant, डिटेल के साथ एनालिसिस किया इसका। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ difference between isoquant and indifference curve करवाऊंगा, डिटेल के साथ करवाऊंगा, ठीक है। आप हमारे साथ बने रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फर्दर अपडेट के लिए आप हमारे साथ हमारे Telegram ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। धन्यवाद, thank you, thank you for watching this video.